Hello everyone and welcome back to Magnet Brains. मैं हूं सलोनी राजपूत, आपकी Maths एक्सपर्ट, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं NCERT की एक्सरसाइज 3.6 का Question 2 and 3। इसी के साथ ये छोटी सी एक्सरसाइज थी वो भी हो जाएगी खत्म। हम पढ़ रहे हैं Class 6 Maths का Chapter जिसका नाम है Playing With Numbers, आपकी NCERT बुक से। पिछले lecture में मैंने इसी एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिया था आपको, तो अब हम आखिरी के दो क्वेश्चंस और देख लेते हैं। तो रीड करिए सेकंड क्वेश्चन क्या है। सेकंड क्वेश्चन है what is the HCF of two consecutive, यानी हमें एचसीएफ निकालना है किसका, दो कॉन्जिक्यूटिव, यानी कि दो ऐसे नंबर जो क्या है एक के बाद एक आ रहे हैं। कॉन्जिक्यूटिव मतलब बिल्कुल लगातार आने वाले हैं ना, लेकिन वो क्या होंगे, तीन केसेस में होंगे ऐसे कि दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स, दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स और दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स, तीन केसेस का एचसीएफ हमको निकाल कर देना है। तो पहली बात करें कि दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स, अब नंबर्स कुछ भी हो सकते हैं, यानी कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव यानी कि एक के जस्ट बाद एक आने वाले आप दो नंबर्स ले लीजिए और उनका एचसीएफ निकाल के बता दीजिए कि क्या होगा। तो देख लेते हैं हम क्वेश्चन सेकंड का ए पार्ट। अब दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स 2 और 3 भी हो सकते हैं, है ना, या फिर 4 और 5 भी दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर हैं, 6 और 7 भी दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर हैं, 100 और 101 भी दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर है, यानी कि कोई भी दो लगातार आने वाले नंबर्स हमको लेना है और उसी से क्या होगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ? आगे देखिए, अब इनमें से कोई भी नंबर ले लो, मैंने ले लिया टू कॉमा थ्री। तो अब हम क्या करेंगे, 2 का फाइनल निकालेंगे, 2 1 टाइम्स 2, 1 1 टाइम्स 1, प्राइम फैक्टर्स निकाले। ऐसे ही मैं 3 के प्राइम फैक्टर्स निकालूंगी, 3 1 टाइम्स 3, 1 1 टाइम्स 1। तो 2 के फैक्टर्स क्या है, 2 इंटू 1 या फिर 1 इंटू 2 लिखूं। ऑलवेज इस चीज को आप इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही लिखा करें। तो 1 इंटू 2, 3 का 1 इंटू 3। अब क्या करते हैं हम, हम इसमें एचसीएफ निकालने के लिए दोनों में ढूंढते हैं कि कॉमन कौन सा नंबर है। तो देखिए क्या कॉमन आ रहा है, 1 कॉमन आ रहा है। तो एचसीएफ जो है आपका टू कॉमा थ्री का वो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। यानी कि दो लगातार आने वाले कोई नंबर्स, यानी कि दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का अगर हम कभी भी एचसीएफ फाइंड करें तो हमेशा एचसीएफ क्या आएगा, 1। भले ही आप कितना ही बड़े नंबर ले लो, कितने ही छोटे नंबर ले लो, क्योंकि क्या होता है लगातार आने वाले नंबर्स में चीजें कॉमन नहीं होती, 1 ही कॉमन। जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये मत लिखना कि कुछ कॉमन नहीं है यानी कि एचसीएफ है ही नहीं, कॉमन कुछ नहीं है तो 1 तो कॉमन हो गई ना, तो 1 एचसीएफ हो जाता है इस केस में। तो पहले का आंसर क्या है सेकंड के ए का, 1। सेकंड का बी देखिए, दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स की बात कर रहे हैं हम। इवन नंबर्स या दो कॉन्जिक्यूटिव मतलब एक के लगातार आने वाले नंबर्स। अब इवन नंबर लगातार कैसे आएंगे? ऐसे, जैसे टू, टू के बाद फोर, फोर के बाद सिक्स, सिक्स के बाद एट, एट के बाद टेन, टेन के बाद ट्वेल्व एंड सो ऑन। तो कोई भी दो नंबर्स आप एक के बाद एक वाले लोगे तो ये क्या कहलाएंगे? दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स कहलाएंगे। तो कोई से भी नंबर्स ले लीजिए आप। सेकंड का बी पर कर रहे हैं हम सॉल्व। तो मैंने ले लिए नंबर टू और फोर। तो टू का प्राइम फैक्टर्स निकाला, क्या आया ये, और फोर के फैक्टर्स निकालेंगे तो two two times four, two one times one और वन वन टाइम्स वन, ऐसे ही होगा। अब इन दोनों के फैक्टर्स को एक के नीचे एक लिखेंगे तो टू का क्या हो जाएगा वन इंटू टू, फोर का क्या हो जाएगा one into two into two. Next बताइए स्टेप, दोनों में कॉमन निकालना है तो कॉमन क्या है, वन है कॉमन और टू है कॉमन, तो वन इंटू टू क्या आंसर आ जाएगा आपका टू। यानी एचसीएफ कभी भी हम क्या लें, दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स का एचसीएफ लें, अब वो नंबर्स कुछ भी हो सकते हैं, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स भी क्या है, दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स हैं। इनके भी जब प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे आप, कॉमन फैक्टर्स निकालोगे, तब भी आंसर क्या आएगा टू। तो हमेशा वाली बात है ये कि HCF of two consecutive numbers क्या है, वन है, HCF of two consecutive even numbers क्या आएगा, टू आएगा। अब हम देखते हैं HCF of two consecutive odd numbers, यानी दो ऑड नंबर्स जो आते हैं लगातार उनका एचसीएफ क्या होता है। तो ऑड नंबर्स कैसे आएंगे लगातार, ऐसे वन, वन के बाद थ्री, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद सेवन, सेवन के बाद नाइन, नाइन के बाद इलेवन एंड सो ऑन, यही होंगे लगातार आने वाले ऑड नंबर्स एक के बाद एक। तो हम कोई भी दो पेयर ले, ले सकते हैं, सेवन और नाइन ले लो, तो सेवन का फाइंड करें हम फैक्टराइजेशन तो seven one time seven, one one times one. Nine का फाइंड करें तो three three times nine, three one times three और वन वन टाइम्स वन। क्या करें हम, दोनों के फैक्टर्स निकाल लेते हैं। तो सेवन का क्या हुआ, वन इंटू सेवन है ना, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखेंगे यहाँ पर, तो ये आएगा वन इंटू सेवन। और नाइन का क्या आएगा, नाइन का भी वन से ही शुरुआत करेंगे, one into three into three. Clearly दिख रहा होगा आपको कि दोनों में क्या कॉमन है, बताइए। वन ही कॉमन है और तो कुछ कॉमन नहीं है, तो इसका एचसीएफ क्या आ जाएगा, वन एचसीएफ आ जाएगा। कहने का मतलब कि दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर, कभी भी कोई भी बड़े से बड़ा छोटे से छोटे दो ऐसे नंबर ले लो जो एक के बाद ऑड नंबर्स हैं, एक के बाद एक, तो वो क्या होगा, उसका एचसीएफ हमेशा वन आएगा। तो पहले का ए का आंसर आपका वन है, इसका वन है, इवन वाले का टू है। मैंने आपको सॉल्व करके भी बता दिया, क्लियर हुआ। अब आपका फ-, प्रैक्टिस करने के वो है कि आप क्या करें, कोई भी दो नंबर्स लें इसके अंडर जो कैटेगरीज में आ रहे हो और उन नंबर्स का एचसीएफ निकाल के देख लो, यही आंसर्स आएंगे। क्लियर हुआ। तो ये एक जनरल क्वेश्चन था। तो Question 2 कर लिया है हमने सॉल्व। अब थर्ड क्वेश्चन एक फॉर्मेलिटी टाइप क्वेश्चन है, मतलब ये बहुत कुछ सॉल्व करने जैसा चीज़ नहीं है, पर आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या क्वेश्चन है ये, कंसेप्ट एक और आपका इसमें ऐड हो जाएगा। क्वेश्चन थ्री कह रहा है HCF of coprime numbers four and fifteen was found as follows by factorization. हमें क्या फाइंड किया, एचसीएफ फाइंड किया है दो कोप्राइम नंबर्स का, फोर और फिफ्टीन कोप्राइम नंबर्स हैं, यानी कि इनके बीच कॉमन फैक्टर क्या है, इनके बीच कॉमन वन के अलावा कुछ भी नहीं है, है ना, ये दो कोप्राइम नंबर्स। तो फाउंड एज फॉलोज, कैसे फाइंड किया, फोर के फैक्टर्स निकाले, टू इंटू टू, फिफ्टीन के निकाले, three into five. Since there is no common prime factor, क्योंकि यहाँ पे बीच में कुछ भी दोनों में कॉमन नहीं है, तो H C F of four and fifteen क्या बोल रहे हैं वो जीरो, कि जब दोनों में कुछ कॉमन ही नहीं है। देख लीजिए फोर को क्या लिखा है इन लोगों ने, two into two, two into two, fifteen को क्या लिखा, थ्री इंटू फाइव, कुछ कॉमन ही नहीं है, तो ये लोग कह रहे हैं कि एच सी एफ क्या हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा इसका जीरो, एच सी एफ जीरो होगा। तो आगे लिखा है इज द आंसर करेक्ट, क्या हम सही बोल रहे हैं कि एच सी एफ जीरो होगा? बताइए, दोनों में ऐसा होता है क्या कि कुछ भी कॉमन नहीं हो? नहीं, अभी मैंने बोला था थोड़ी देर पहले ही कि जब कुछ भी कॉमन ना हो तो क्या होता है, कॉमन वन तो होता ही होता है दोनों में कॉमन, तो वन कॉमन आएगा तो एच सी एफ जीरो ना होके क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहीं आगे पूछा गया है कि if not what is the correct HCF, कि अगर जीरो नहीं है, आंसर करेक्ट नहीं है जीरो, तो सही क्या है, तो सही क्या होगा वन, कि जब दोनों नंबर्स में कुछ भी कॉमन नहीं है तो क्या कॉमन होता है, वन कॉमन होता है। तो जब वन कॉमन है तो एच सी एफ भी क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, जीरो कभी भी नहीं आएगा। क्लियर हुआ? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू और थ्री NCERT की एक्सरसाइज 3.6 से। 3.6 एक्सरसाइज में ये तीन क्वेश्चन ही दिए हुए थे। पहला क्वेश्चन उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें हमने खूब सारे नंबर्स का एचसीएफ फाइंड करना सीखा था, इससे आप बार बार उनको सॉल्व करोगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। फिर सेकंड और थर्ड क्वेश्चन में हमने, ये सेकंड जनरल क्वेश्चन था, ये अच्छे मार्क्स में पूछा जा सकता है क्योंकि बच्चे इग्नोर कर देते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को, थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, तो अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। एंड थर्ड क्वेश्चन था आपका बिल्कुल नॉलेज बेस्ड कि आपके कितने कंसेप्ट क्लियर हैं उसके ऊपर। उन्होंने कहा था दो नंबर्स में कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं है तो एच सी एफ जीरो होगा, हमने कहा जीरो नहीं होगा, दो नंबर्स में कुछ कॉमन नहीं होता तो वन तो कॉमन होता ही होता है, राइट। तो एच सी एफ जीरो की जगह क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसी के साथ NCERT की एक्सरसाइज 3.6 होती है खत्म। इसके बाद एक नया टॉपिक है, उस टॉपिक का नाम क्या है, एलसीएम। अब ये एलसीएम क्या होता है, कैसे फाइंड करते हैं, ये सारी चीजें हम अगले lecture में देखेंगे। टिल देन आप विजिट कर सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट जो कि है magnet brains डॉट कॉम। वहां आपको कंप्लीट course के वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ notes भी Available हैं एक सिस्टमैटिक मैनर में। एंड कंप्लीट course के लिए, डेली अपडेट्स के लिए विजिट करते रहिए Magnet Brains यूट्यूब चैनल का community section. Thank you so much and bye bye.